Hello dear students, आज की पोएम है Rain on the Roof which is written by Coates Kinney. बारिश जो कि सभी को अच्छी लगती है, हमको अच्छी लगती है, आपको भी अच्छी लगती होगी, बिल्कुल अच्छी लगती होगी। बारिश जो कि कई फॉर्म में इंजॉय की जाती है, कुछ आ, बारिश में भींग के, बारिश में नहा के आ, इसको एंजॉय करते हैं, कुछ बारिश में खेल के कूद के एंजॉय करते हैं, और कुछ ऐसे भी होते हैं कि जो कि बारिश को देख के एंजॉय करते हैं। कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जब बारिश होती है अपने विंडो के पास खड़े हो जाते हैं या बैठ जाते हैं और फिर बाहर बारिश को गिरता हुआ देखते हैं और उनको बहुत अच्छा लगता है। और हमने तो बारिश में अपने बचपन में बहुत नहाया है, आप लोग भी नहाते होंगे। और हमारे घर के बड़े लोग तो मना करते ही हैं, बारिश में नहीं जाना है, don't go, ठीक है, लेकिन फिर भी हम किसी तरह से नज़र बचा के निकल ही जाते हैं। और फिर अगर दोस्त यार मिल जाएं तो फिर क्या कहना है, फिर उनके साथ खेलना, कूदना, उछलना और फिर फुल्ली इंजॉय करना बारिश का। ओके, now अब हम पोएम शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले कुछ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दें इस पोएम का कि इन this poem poet हमें ये बताते हैं अपने चाइल्डहुड मेमोरीज़ के बारे में कि जब वो uh, जब भी बारिश होती है तो वो क्या करते हैं कि अपने रूम में, अगर वो घर पे होते हैं तो अपने रूम में जाके लेट जाते हैं और फिर बारिश की जो पैटरिंग साउंड होती है उसको सुनते हैं। और इसकी वजह से क्या होता है कि उन्हें अपने लविंग एंड केयरिंग मॉम की बहुत याद आती है। और पोएट जो है फिर उनके वही सब उनके ओल्ड मेमोरीज़ जो हैं, पोएट की पुरानी यादें जो हैं फिर से ताज़ा हो जाती हैं। और जो चाइल्डहुड मेमोरीज़ हैं, जो फैंसीफुल डेज़ की मेमोरी हैं, और ये सब कैसे शुरू होता है कि उनके वुडन रूफ पे जो बारिश की बूंदें गिरती हैं तो उससे पैटरिंग साउंड होता है और फिर वो यही साउंड उनके बचपन में भी हुआ करता था और उससे सुना करते थे। तो अब जब ये बारिश होती है, पैटरिंग साउंड होती है, तो उन्हें सारे वो अपने चाइल्डहुड मेमोरीज़ की याद आती है। तो now let get started. When the humid shadow hovers over all the starry spheres. यहाँ ह्यूमिड का मतलब है moisturous, shadow means cloud, hover means मंडराना, starry means full of stars और sphere means sky. When the humid shadow hover over all the starry spheres, poet कहते हैं जब पानी से भरे हुए काले काले बादल आसमान में हर तरफ छा जाते हैं, जहाँ भी निगाहें जाती हैं, नज़र जाती हैं, हर तरफ वो काले काले घने बादल एंड लेडन विथ वाटर, पानी से भरे हुए दिखाई देते हैं। And the melancholy darkness, melancholy का यहाँ मतलब होता है sad, melancholy darkness gently sweeps in rainy tears, और फिर वो जो काला अंधेरा होता है तो फिर वो काले अंधेरे से जो बारिश की बूंदें गिरती हैं तो वो ऐसा लगता है कि वो एक कोई दुख दुख भरे आंसू गिर रहे हों। What a bliss to press the pillow, bliss का यहाँ मतलब होता है happiness. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. और इस टाइम अगर पोएट घर पे रहते हैं तो वो क्या करते हैं कि जाते हैं अपने कॉटेज के, अपने रूम के में और पिलो लेते हैं और वो बेड पे लेट जाते हैं, पिलो को अपने सर के नीचे रखते हैं और वो पैटरिंग साउंड सुनने लगते हैं। And lie listening to the patter of the soft rain overhead. Overhead का मतलब यहाँ ये हुआ कि जो रूफ है, जो छत है उनके कॉटेज की। And lie listening to the patter of the soft rain overhead, और वो हल्की हल्की बारिश की बूंदों से जो आवाज़ आती है तो उसको वो सुनते हैं। Every tinkle on the shingles, shingles का यहाँ मतलब है जो कॉटेज की टाइल्स होती हैं उनके रूफ की, छत की, उसको शिंगल्स कहा गया है। एको मीन्स होता है कि जब हमें कोई आवाज़ टकरा के फिर से सुनाई दे उसको हम एको कहते हैं। Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, और पोएट के हार्ट में एक तरह से वो बारिश की बूंदें छू जाती हैं और हर हर बूंदों से पोएट के दिल में एक एको होता है, मतलब उस बूंद की आवाज़ जैसे ही रूफ पे गिरी तो वो साउंड पोएट के दिल में सुनाई देती है। And a thousand dreamy fancies into busy beings, और फिर हज़ारों ड्रीमी फैंसीज जो हैं वो मेमोरीज़ जो हैं वो पोएट के दिल में आने शुरू हो जाते हैं, उनके ख्याल में आने शुरू हो जाते हैं। Busy being here means human being, specially poet अपने बारे में कहते हैं। And a thousand recollections weave their air threads into woof, और वो फिर हज़ारों मेमोरीज़ वो आती हैं दिमाग में और वो सारी यादें आती है पोएट को चाइल्डहुड मेमोरीज़ की, और ऐसा लगता है मानो एक लड़ी सी बन गई हो और वो कभी ना ख़त्म होने वाली। जैसे कि थ्रेड्स इनटू वूफ का मतलब हुआ कि जैसे कि लूम्स में जो थ्रेड बनते हैं तो वो एक लंबी चेन होती है थ्रेड की, तो उसी तरह से एक लंबी चेन मेमोरीज़ की पोएट के दिल में याद आने लगती है, उनको अपने ख़यालों में याद आने लगता है। As I listen to the patter of the rain upon the roof, और ये जैसे ही बारिश की बूंदों को सुनते हैं तो उनके अपने सारे चाइल्डहुड मेमोरीज़ की उनके दिलो दिमाग में आना शुरू हो जाता है।
Now in memory comes my mother. अब पोएट की मेमोरी में उनकी मदर आती हैं, उनके ख़यालों में उनकी मदर आती हैं। अब उनको अपने मॉम की याद आती हैं जो पहले उनके साथ हुआ करती थी बट अभी वो नहीं है। She is no more, she is dead now. Now in the memory comes my mother as she used in years agone. Agone मतलब बहुत समय पहले, मतलब उनके बचपन में जब उनकी माँ उनके साथ रह, रहा करती थी। Now in memories memory comes my mother and she used in years ago, कि जब मैं बचपन में छोटा था, चाइल्डहुड डेज में मेरे, तो उस टाइम uh, मेरी मदर की uh, जो याद है वो पोएट इस टाइम बता रहे हैं कि uh, मुझे मेरे मॉम की याद आती है। To regard the darling dreamers. Darling dreamers यहाँ मतलब होता है कि पोएट और उनके भाई बहन, सिबलिंग्स। और she left them till dawn. और पोएट कहते हैं कि आ, मेरी मॉम जो कि जब हम लोग सोने जाया करते थे तो हम लोग के बेडरूम में आती थी और हम लोग को बहुत लाड दुलार प्यार करती थी, लैप करती थी और फिर चली जाती थी और सुबह तक मीन्स फिर हम लोग जब सुबह सो के उठते थे तो oh I feel her fond look on me as I list to this refrain. Refrain का यहाँ मतलब होता है rain. Oh I feel her fond look. और पोएट कहते हैं कि मेरे सभी भाई बहनों में आ, मेरी मॉम मुझे सबसे ज़्यादा चाहती थी, प्यार करती थी और वो एक प्यार भरी निगाहें निगाहों से, टकटकी भरी निगाहों से मुझे बहुत देर तक देखा करती थी, इतना देखती थी जितना और किसी भाई बहन को नहीं देखती थी। Which is played upon the shingles by the patter of the rain. और वो बारिश की बूंदें जो कि पोएट को सुनाई देती हैं और वो उनके वुडन रूफ्स पे गिरती हैं और वो पैटरिंग साउंड होती है। तो यहाँ हमने देखा कि ये explanation था rain on the Roof का। आइए आगे चलते हैं, कुछ Meaning देख लें जो हार्ड वर्ड्स थे अकॉर्डिंग टू मी इस पोएम में। स्फीयर्स का मतलब है आसमान, मेलंकली मतलब दुख, रेनी टीयर्स मतलब बारिश की बूंद, ब्लिस मतलब हेवन, ब्लिस का एक और मतलब होता है happiness, patter means rain drop जो होती है उसकी साउंड, और टिंकल मतलब रिंगिंग साउंड होता है, शिंगल्स मतलब लकड़ी की टाइल्स जो थी कॉटेज के रूफ पे उसको कहा गया है। एको जो आवाज़ टकरा के आती है उसको एको कहते हैं। रिफ्लेक्टेड साउंड होती है। एगॉन मतलब लॉन्ग अगो, बहुत समय पहले की बात है। Woof the thread woven across the loom, woof मतलब जो थ्रेड लूम में बुने जाते हैं। बिजी बीइंग का यहाँ मतलब है ह्यूमन बीइंग, और ये ओल्ड पोइटिक वर्ड है, इसका मतलब होता है बिफोर। लिस्ट भी ओल्ड पोइटिक वर्ड है, इसका मतलब होता है लिसन। रिफ्रेन मतलब बारिश की आवाज़। literary devices में हम देखते हैं alliteration. alliteration वो होता है जो एक ही लाइन में कॉन्जिक्यूटिव वर्ड्स, मतलब एक के बाद दूसरा, दूसरे बाद तीसरा, अगर वर्ड्स में पहला लेटर एक जैसा हो तो उसको हम alliteration कहते हैं। जैसे स्टेरी नाइट, starry spheres, ये सेकेंड लाइन में यूज़ हुआ है तो स्टेरी में एस और स्फीयर्स का एस, ये दोनों पहला लेटर एक जैसा है तो एस से alliteration हो जाएगा। इसी तरह से बिजी बीइंग का में बी, माई मदर में एम, डार्लिंग ड्रीमर्स में डी, कॉटेज चैम्बर में सी। personification, personification वो होता है जब कि नॉन लिविंग थिंग्स को ह्यूमन क्वालिटीज़ दी जाती हैं तो उसको हम personification कहते हैं। इस पोएम में मेलेंकली डार्कनेस, अब मेलेंकली जो है वो एक ह्यूमन फीलिंग है तो एक ह्यूमन कैरेक्टर हो गया। अब डार्कनेस जो है वो एक नॉन लिविंग थिंग है तो डार्कनेस को पर्सोनिफाइड कर दिया गया है मेलेंकली से, तो इसी तरह से personification मेलेंकली डार्कनेस हो जाएगा। ऑनोमेटोपिया, ऑनोमेटोपिया जो किसी चीज़ की एक पर्टिकुलर साउंड होती है हम उसको कहते हैं। यहाँ बारिश की बूंदें बूंदें हैं और इसमें दो ऑनोमेटोपिया यूज़ हुए हैं पोएम में, पैटर और टिंकल। इस तरह से rhyme scheme जो है इस पोएम की वो A B C B D E F E, तो ये पोएम थ्री स्टैंजाज में है और हर स्टैंजा में एट लाइंस यूज़ हुई है। तो इस तरह से पहले स्टैंजा के लिए, सेकंड स्टैंजा के लिए और थर्ड स्टैंजा के लिए ये rhyme scheme है। Phrases जो कि यूज़ हुए हैं इस पोएम में वो हैं ह्यूमिड शेडोज़ का मतलब होता है कि काले घने बादल बारिश से भरे हुए। starry spheres मतलब होता है स्काई फुल ऑफ स्टार्स। इसी तरह से अगर हम आगे देखें, मेलेंकली डार्कनेस मतलब होता है कि सैड डार्कनेस, रात की काली अंधेरी रात की का वो सैडनेस, वो दुख। ड्रीमी फैंसीज का मतलब होता है कि फैंसीफुल इमेजिनेशन जो कि पोएट सोचा करता था। थाउजेंड रिकलेक्शंस मतलब बहुत यादें पास्ट की जो कि पोएट के चाइल्डहुड डेज की थी। डार्लिंग ड्रीमर्स, यहाँ पोएट ने अपने और अपने भाई बहनों के आ, को कहा है डार्लिंग ड्रीमर्स। अबाउट पोएट अगर देखें तो कोट्स किनी जो हैं पोएट हैं। He was born in 1826 and died in 1904। American lawyer, politician, journalist और पोएट थे ये। सेटिंग कहा हुई है कि इस पोएम को पोएट ने तब कंपोज किया है जब वो अपने बेड पे लेटे हुए थे, पिलो को लगा के और बारिश हो रही थी उनके वुडन शिंगल्स पे, उनके वुडन रूफ पे कॉटेज की वो बारिश की पैटरिंग साउंड आ रही थी और उस साउंड से उन्हें अपने सारे चाइल्डहुड के फैंसीफुल डेज़ की याद आ रही थी, उनके लविंग और केयरिंग मॉम की याद आ रही थी। तब उन्होंने ये पोएम लिखी थी। अब इस पोएम का जो central Idea या थीम है वो ये है कि पोएट कहते हैं कि rain में एक हीलिंग पावर होती है और rain drop brings his past memories, और जब भी वो बारिश की बूंदों की आवाज़ सुनते हैं तो उन्हें अपने बीते हुए दिन की, मतलब चाइल्डहुड डेज़ की, उन अच्छी अच्छे डेज़ की, फैंसीफुल डेज़ की याद आती है। और साथ ही साथ उनको अपने लविंग और केयरिंग मॉम की भी बहुत याद आती है जो कि पोएट को सबसे ज़्यादा प्यार करती थी। So that was all the explanation along with meaning, phrases, literary devices. Uh, so dear students, uh, please like, share and subscribe my channel. आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और इसी तरह से हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते रहेंगे। Okay, bye for now.